अब हम देखते हैं कि किस परकार से अगर हमारे pen drive में फाइल्स जो हैं वो अगर एंटिवाइस प्रोग्राम जो हैं हाइड कर देता हैं और फोल्डर्स भी हाइड हो जाते हैं तो हम उसको किस परकार से वापिस ला सकते हैं उसके लिए सबसे पहले हम जाएंगे start button पे command prompt पे command prompt पे जाने के बाद यह जो pen drive का icon है यह हमरा i drive है हम इसके लिए यहां पे i drive में जाएंगे i colon लिखे enter करेंगे उसके बाद अब हम यहां पे command लिखेंगे a double t ri b then लिखेंगे हम star dot star फिर हम लिखेंगे minus h यह hidden के लिए हो गया minus r यह read only के लिए हो गया और slash d means सारे folders को भी यह check करें जब हम यह करेंगे तो हमारे जितने भी यह देखिए folder हमेरे पास वापस recover हो जाएगा हम इसको open कर सकेंगे और इसके बाद हम इसके contents को cut करके यहां से बाहर paste कर सकेंगे और जो folder है अब हम इसको remove कर जाते हैं